आप देख रहे हैं JK News Today. आज लोकसभा इलेक्शंस के बाद पहली बार मन की बात को एड्रेस करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बताया पुलवामा से London पहुंचे स्नो पीस के बारे में। लोकल प्रोडक्ट्स को ग्लोबल बनाने में हमारे Jammu Kashmir के लोग भी पीछे नहीं हैं। पिछले महीने Jammu Kashmir ने जो कर दिखाया है वो देश भर के लोगों के लिए भी एक मिसाल है। यहाँ के पुलवामा के स्नो पीस London भेजी गई। कुछ लोगों को ये आइडिया सूझा कि Kashmir में उगने वाली एग्जॉटिक वेजिटेबल्स को क्यों ना दुनिया के नक्शे पर लाया जाए। बस फिर क्या था, चकोरा गांव के अब्दुल राशिद मिर जी इसके लिए सबसे पहले आगे आए। उन्होंने गांव के अन्य किसानों की ज़मीन को एक साथ मिलकर स्नो पीस उगाने का काम शुरू किया और देखते ही देखते स्नो पीस Kashmir से London तक पहुंच गए। स्नो पीस एक प्रकार की मीठी मटर होती है जिसे हम सीड पॉड के साथ खाते हैं। ये एक तरह की टेंडर और क्रिस्पी वेजिटेबल होती है जो सैलेड और एशियन कुजीन्स में काफ़ी पॉपुलर है। स्नो पीस कैसे उगाए जाते हैं? बीज का चुनाव और तैयारी इसमें सबसे महत्वपूर्ण है। High quality disease free seed का चुनाव करना, बीज को लगाने से पहले उन्हें रात भर पानी में भिगो के रखना ताकि जर्मिनेशन अच्छा हो, मिट्टी की तैयारी करना। स्नो पीस को वेल ड्रेन्ड फर्टाइल सॉइल पसंद होती है। सॉइल का पीएच 6 टू 7.5 के बीच ही होना चाहिए। मिट्टी को ऑर्गेनिक मैटर जैसे कंपोस्ट के साथ मिक्स करना पड़ता है। इसके बाद बीज लगाना। बीज को सीड ड्रिल या हैंड से 1 से 2 इंच गहरे और 2 से 3 इंच दूर दूर लगाए जाते हैं। रो को 18 से 24 इंच की दूरी पर रखा जाता है। इसके बाद इसे पानी दिया जाता है। जर्मिनेशन के दौरान सॉइल को मॉइस्ट रखते हैं। पानी देने का सिलसिला रेगुलर होना चाहिए, पर ओवर वाटरिंग से हमेशा बचाव रखना चाहिए। इसके बाद वीडिंग और पेस्ट कंट्रोल। रेगुलर वीडिंग करते रहना चाहिए और पेस्ट कंट्रोल, जितने भी पेस्टिसाइड्स हैं उनका भी इस पर यूज़ होता है। पेस्ट और डिजीज़ के लिए नीम ऑयल या ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड्स का ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। हार्वेस्टिंग, पीस को मैच्योर होने से पहले ही हार्वेस्ट कर लेते हैं जब पॉड फ्लैट और सीड अनडेवलप्ड हो। रेगुलर हार्वेस्टिंग से और पॉड्स डेवलप होते हैं। अब हम बात करेंगे कि पुलवामा के लोगों को स्नो बीन उगाने से किस तरह के बेनिफिट्स मिले। सबसे पहला बेनिफिट उन्हें इकोनॉमिक बेनिफिट मिला, इंक्रीज्ड इनकम। स्नो पीस जैसी हाई वैल्यू क्रॉप को उगाने से किसानों की आय में इजाफा हुआ क्योंकि इन्हें ग्लोबल मार्केट में एक्सपोर्ट करके अच्छी प्राइस मिली। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ी। फार्मिंग, हार्वेस्टिंग, पैकेजिंग और ट्रांसपोर्टेशन के काम में ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिला।
Agriculture development, diversification, traditional crops के साथ साथ एग्जॉटिक वेजिटेबल्स उगाने से किसानों के पास डाइवर्सिफाइड इनकम सोर्स हो गए, जो उन्हें फाइनेंशियल स्टेबिलिटी देता है। Modern farming techniques, high value crops उगाने के लिए मॉडर्न फार्मिंग टेक्निक्स और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है, जो ओवरऑल एग्रीकल्चर प्रैक्टिस को इम्प्रूव करता है। स्किल डेवलपमेंट होता है, ट्रेनिंग और एजुकेशन से स्नो पीस उगाने के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम्स और वर्कशॉप्स ऑर्गेनाइज किए जा सकते हैं, जिससे किसानों के स्किल और नॉलेज में भी वृद्धि होगी। एंटरप्रेन्योरशिप, लोकल एंटरप्रेन्योर और किसान अपने प्रोडक्ट्स को प्रोसेस और मार्केट करने की ट्रेनिंग भी ले सकते हैं। इसके बाद सोशल इम्पैक्ट बहुत अच्छा इस पे आता है, कम्युनिटी डेवलपमेंट होती है, किसी नए इनिशिएटिव से पूरी कम्युनिटी में पॉजिटिव एनर्जी और यूनिटी आती है। अब्दुल राशिद मीर जैसे लीडर्स के इनिशिएटिव से दूसरे लोगों को भी इंस्पिरेशन मिलती है। यूथ इंगेज होता है, एग्रीकल्चर में नए एवेन्यूज़ और अपॉर्चुनिटी देखकर यूथ भी इसमें इंटरेस्टेड होता है और रूरल अर्बन माइग्रेशन कम होती है। पुलवामा का नाम ग्लोबल मार्केट में पहुंचाने से रीजन को एक नई पहचान मिलेगी। ये एक पॉजिटिव इमेज बनाने में मदद कर रहा है। कल्चर एक्सचेंज, ग्लोबल ट्रेड के जरिए लोकल कल्चर और प्रोडक्ट को इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे प्रमोट करने का मौका भी मिला। इन सब बेनिफिट के ज़रिए स्नो पीस की फार्मिंग से पुलवामा के लोगों की ज़िंदगी में काफ़ी परिवर्तन आया। इसी तरह की और अपडेट्स देखने के लिए देखते रहिए JK news today. Video journalist Kakaram के साथ मैं हिमानी कंधारी।